Disc brake का आविष्कार एक नौ शून्य दो ई में Frederick W. Lanchester द्वारा किया गया था। एक ब्रिटिश इंजीनियर और आविष्कारक Lanchester को पहला सफल Disc Brake डिज़ाइन विकसित करने का श्रेय दिया जाता है। उन्होंने एक नौ शून्य दो ई में अपने डिज़ाइन का पेटेंट कराया, जिसमें एक धातु डिस्क के खिलाफ दबाए गए पैड की एक जोड़ी का उपयोग वाहन को धीमा करने या रोकने के लिए किया गया था। आपको बता दें कि एक नौ पाँच शून्य ई के दशक तक सड़क वाहनों पर Disc Brake system का व्यापक रूप से उपयोग नहीं किया जाता था। वे अब सभी कारों पर मानक बन गए हैं। Disc brake एक ऐसा मैकेनिज्म होता है जो कैलिपर्स का इस्तेमाल करके पहियों पर लगे रोटर को रोकता है। इस सिस्टम में पूरी तरह हाइड्रोलिक एनर्जी का उपयोग होता है, जिससे बहुत तेज गति में चल रहे वाहन को भी तुरंत रोकने में मदद मिलती है। आगे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।